तो आ जाओ किसान भाइयों, आपको मैं एक ट्रैक्टर दिखाता हूँ, NEW HOLLAND 3230। ट्रैक्टर बहुत ही ज़बरदस्त है, बिल्कुल जीरो मीटर है, नया है, कंपनी से मंगवा हुआ है। जो भी किसान लेगा उसी के नाम हो जाएगा, जिस डिस्ट्रिक्ट से भी आप होंगे वहीं पर आपके नाम हो जाएगा। ये आपके नाम की ही बिलिंग होगी इसकी, आपके नाम पे ही बिल कटेगा इसका। अब तक कोई बिल नहीं कटा है, बिल्कुल न्यू ट्रैक्टर है, जीरो मीटर, लेकिन कंपनी से बहुत ही सस्ते रेट में मिलेगा ये। ये ट्रैक्टर हरिद्वार डिस्ट्रिक्ट में खड़ा है, बिंडू गांव में, जो रुड़की के नज़दीक पड़ता है, अतेंद्र सिंह के यहाँ पे। तो एक बार इसका हल्का ओवरव्यू दे देता हूँ आपको, बाकी तो इसमें दिखाने वाला कुछ है नहीं है। देखो कंपनी से जो भी कुछ दिया हुआ है इसमें, वो इस पर फ्रंट पे लगा हुआ है। टायर वगैरह सब आप देख लो, छः सोलह के अगले टायर हैं इसके, और तेरह के बैक टायर हैं इसके, तेरह छः अट्ठाईस के बैक टायर हैं अपोलो के। चारों टायर इसमें अपोलो के पड़े हैं, बिल्कुल नए, और वेट वगैरह लगे हुए हैं टायरों पे। देखो ये पचास पचास के जी के वेट लगे हुए हैं इस पर। और बाकी आप देख लो, बिल्कुल ज़बरदस्त है, साइड गियर में है ये। और ये लगभग बयालीस टू चवालीस एच पी कैटेगरी का ट्रैक्टर होता है ये। ये देखो बैक साइड से भी दिखाऊंगा और इसका मीटर भी दिखाऊंगा आपको। ये कंपनी से आने जाने में ही थोड़ा बहुत जो है चला होगा आने में, तो आप देख सकते हैं। इस साइड से भी देख लो, बिल्कुल नया ट्रैक्टर है, NEW HOLLAND प्लस के नाम से है ये। ये चवालीस हॉर्स पावर में है ट्रैक्टर। ये देखो जी, बिल्कुल नया है, पावर स्टीयरिंग के साथ में है। और साइड शिफ्टिंग गियर दिखा दिया, मीटर दिखा देता हूँ आपको कितना चला हुआ है ये। ये देखो जी, साढ़े तीन घंटे, तीन पॉइंट पाँच, साढ़े तीन घंटे कंपनी से यहाँ तक आने में ही चला है ये। और तीन सिलेंडर इंजन के साथ आता है, बहुत ही ज़बरदस्त ट्रैक्टर है, किसान के मतलब का ट्रैक्टर है। और बैक साइड से आप देख लो, एक होजरी वाल भी लगा हुआ है इसमें डंपर के लिए। और बाकी ये देख लो आप, बिल्कुल न्यू ब्रांड ट्रैक्टर है। तो अगर इसकी डिमांड की बात करें तो इसकी डिमांड करते हैं पाँच लाख बीस हज़ार रुपये की। ये ट्रैक्टर आपको वैसे कंपनी से ज़्यादा का पड़ेगा, लेकिन यहाँ पे इसकी डिमांड पाँच लाख बीस हज़ार रुपये। और मैं नंबर दूंगा टाइटल डिस्क्रिप्शन में, आप कॉल कर सकते हैं इन्हें। और जो लोग चैनल पर नए जुड़ते हैं वो एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि इसमें आपके पैसे नहीं लगते, सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। तो धन्यवाद।